sambhal में इतना आतंक पैदा किया जा रहा है अधिकारियों द्वारा, अगर मौजूदा अधिकारियों का वहां से ट्रांसफर कर दिया जाए, फिर कमेटी आएगी तो सही बात सामने आएगी।
उत्तर प्रदेश के sambhal में रविवार को सर्वेक्षण के दौरान हुई हिंसा के बाद भारी पुलिस बल की तैनाती jamamasjid के आसपास के क्षेत्रों में रही। आज यानी शुक्रवार को जुम्मे की नमाज के साथ ही सर्वेक्षण टीम अपनी रिपोर्ट को कोर्ट में सौंपेगी, जिसके लिए दोनों पक्षों से वकील तैयार हैं। हिंदू पक्ष के साथ ही मुस्लिम पक्ष भी अपनी बात रखेंगे। जिला न्यायालय में रिपोर्ट को जमा किया जाना है। इसके लिए कोर्ट पर भारी पुलिस बल तैनात किया गया है। संतोष कुमार सिंह ने बताया कि कोर्ट के अंदर किसी को भी जाने की अनुमति नहीं दी जाएगी। मीडिया भी बाहर से ही रिपोर्ट करे।
चारों तरफ से फोर्स लगा हुआ है, बस हो गया, कवर्ड कर लिया गया है, कोई अंदर बाहरी व्यक्ति नहीं जाएगा, मीडिया भी अंदर नहीं जाएगी, इसी गेट से अपना कवर करिए जो भी करना है।
ड्रोन से भी निगरानी रखी जा रही है।
ड्रोन और कैमरे सब।
आप कौन कौन अंदर जा सकते हैं, कौन कौन लोग हैं, वकीलों को क्या
वकील ही केवल जा सकते हैं अंदर बस, ठीक।
sambhal हिंसा पर आरोप लगाते हुए प्रोफेसर ramgopalyadav ने कहा कि अधिकारियों द्वारा इतना आतंक मचाया गया है कि जब तक ये अधिकारी रहेंगे तब तक कोई सही बात सामने आ ही नहीं सकती। लोग घरों से ही नहीं निकलेंगे। साथ ही उन्होंने कहा कि नई कमेटी का गठन करना चाहिए और गोली चलाने के लिए जिम्मेदार अधिकारियों को वहां से हटाना चाहिए।
समस्या ये है कि जो पीड़ित पक्ष है उसका बयान हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। sambhal में इतना आतंक पैदा किया जा रहा है अधिकारियों द्वारा, अगर मौजूदा अधिकारियों का वहां से ट्रांसफर कर दिया जाए, फिर कमेटी आएगी तो सही बात सामने आएगी। और जब तक ये अधिकारी हैं तब तक कोई सही बात आई नहीं, घर से ही नहीं निकलेंगे लोग, बयान देने के लिए नहीं निकलेंगे। जो निकलेंगे उनकी पहले इतना धमका दिया जाएगा कि तुम्हें क्या क्या करना होगा उनका। इसलिए बेहतर यह है कि कमेटी जाने से पहले डीएम, एसपी और सीओ जो जिम्मेदार हैं गोली चलाने के लिए और अन्य अधिकारी वहां से हटा दिए जाएं।